Hello friends, welcome back to the bees garden. दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी spider plant के बारे में 7 intresting facts. तो इस फैक्ट्स बताने से पहले मैं इसकी थोड़ी सी आपको care tips बता देती हूँ। ये बहुत ही इजी टू मेंटेन प्लांट होता है। इसको चाहे आप आउटडोर रखें या इंडोर, ये माइल्ड सनलाइट में अच्छा चलता है। इसको ब्राइट ज़्यादा सनलाइट नहीं चाहिए होती है, तो उसको पार्शियल शेड या इनडायरेक्ट सनलाइट में आप रख सकते हैं, या मॉर्निंग सन में रखेंगे तो अच्छा रहेगा। और इसके लिए वेल ड्रेनिंग सॉइल होनी चाहिए, और इसको ह्यूमिडिटी पसंद है तो इसमें आप मिस्टिंग भी करें अच्छी ग्रोथ के लिए। बाकी ये बहुत ही इजी टू केयर प्लांट है, तो बिगनर्स इसको आराम से लगा सकते हैं। तो चलिए मैं अपने 7 intresting facts बताती हूँ इस प्लांट के बारे में। दोस्तों, पहला पॉइंट ये है कि इसको एयरप्लेन प्लांट भी कहते हैं, क्योंकि इसको हैंगिंग बास्केट में लगाओ तो ये ऐसे लगता है जैसे कोई एयरप्लेन हो, जैसे विंग्स होती हैं एयरप्लेन की, वैसे ही ये लगता है, इसलिए इसको एयर प्लांट भी कहते हैं। इसको सर बर्नार्ड्स लिली भी कहा जाता है, स्पाइडर आईवी भी कहते हैं इसको, क्योंकि ये स्पाइडर की तरह इसके चारों तरफ से लीव्स रहती हैं, इसलिए स्पाइडर आईवी भी कहते हैं। इसको रिबन प्लांट भी कहते हैं, इसकी लीव्स रिबन जैसी लगती हैं तो इसलिए इसको रिबन प्लांट भी कहते हैं। और हैन एंड चिकन्स प्लांट भी कहते हैं, क्योंकि इसके बहुत से स्पाइडर लेट्स के बेबी प्लांट्स निकलते हैं तो उनको चिकन्स बोलते हैं, और इसलिए हैंस एंड चिकन्स भी इसको बोलते हैं। मतलब मेन प्लांट इसका हैन होता है और जिसके बेबी प्लांट होते हैं वो चिकन्स। दोस्तों, दूसरा बहुत ही इंटरेस्टिंग पॉइंट ये है कि नासा टेस्ट में ये पाया गया था कि ये कम से कम 90% जो हमारा कैंसर कॉजिंग केमिकल फॉर्मेल्डिहाइड होता है, जो हमारे जो क्लिनजिंग प्रोडक्ट्स में पाया जाता है हमारे घर में, उसको ये रिमूव करता है एयर से। तो इस प्लांट को आपको घर में ज़रूर लगाना चाहिए। तो, तो इसको ख़ास तौर से आप किचन के पास लगाइए या बाथरूम के पास, क्योंकि वहीं हम अपने सारे साफ़ सफाई वाले प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं और उनमें फॉर्मेल्डिहाइड बहुत होता है, तो उसको ये रिमूव करेगा एयर से। सो थर्ड पॉइंट ये है कि ये बहुत ही वर्सेटाइल प्लांट होता है, मतलब इसको आप छोटे पॉट में भी लगा सकते हैं, बड़े पॉट में भी लगा सकते हैं, हैंगिंग बास्केट में भी लगा सकते हैं, आउटडोर भी लगा सकते हैं, इंडोर भी लगा सकते हैं। तो ये बहुत ही वर्सेटाइल प्लांट है, इसको मैंने भी कई जगह लगा रखा है। तो ये देखिए, मैंने एक छोटे से ये एक प्लास्टिक ग्लास में लगा रखा है, तो इसमें भी ये अच्छे से चल रहा, चल रहा है। और फोर्थ फैक्ट ये है कि इसकी जो लीव्स होती हैं वो वेरीगेशन में भी आती हैं और एक बिल्कुल ग्रीन टाइप का भी वैरायटी इसमें आती है। इसकी सारी पत्तियां ग्रीन होती हैं, लेकिन वो कम ही पाया जाता है, ज़्यादातर ऐसे ही वेरीगेटेड वाला ज़्यादा पाया जाता है।
तो intresting facts के बारे में ये है कि ये लगभग 20 साल तक रह सकता है। मतलब ये एक ऐसा हाउस प्लांट है जो 20 साल तक आपके घर में बना रह सकता है अगर आप इसकी प्रॉपर केयर करें तो। इसको ज़्यादा केयर तो चाहिए नहीं होती है, लेकिन हाँ ओवर वाटरिंग से ज़रूरी मर सकता है अगर इसको पानी ठीक ठाक दिया जाए, अच्छे से दिया जाए, मतलब देख के दिया जाए तो ये काफ़ी चलता है, 20 साल तक भी आपके घर में बना रह सकता है। दोस्तों सिक्स पॉइंट जो इंटरेस्टिंग है इस प्लांट के बारे में वो ये है कि ये जो है, जो बदबू स्मेल होती है हमारे घर के अंदर उसको भी दूर करने में मदद करता है और जो ऑक्सीजन लेवल होता है हमारे एयर का उसको अच्छा बनाने में मदद करता है। तो अच्छा ऑक्सीजन लेवल लेवल रहेगा हमारे घर के अंदर तो रात में नींद भी आपको अच्छी आएगी। तो इसको घर के इंडोर्स भी लगाइए आप अच्छी जगह पे जहाँ ब्राइट लाइट हो। दोस्तों सेवेंथ intresting फैक्ट ये है कि ये जो प्लांट है spider plant, ये कैट्स जो बिल्लियाँ होती हैं उनको बहुत ही अट्रैक्ट करता है। बिल्लियाँ जो होती हैं इसके साथ बहुत खेलना पसंद करती हैं। मे बी इसकी जो लीव्स निकली रहती हैं, डैंगलिंग बाहर को निकली रहती हैं, तो बिल्लियों को इस प्लांट के साथ खेलना बहुत ही पसंद होता है। लेकिन अगर बिल्लियाँ इसके पत्ते खा खाएंगी तो उनको थोड़ा नशा हो सकता है, तो इसका हेलुसिनोजेनिक इफ़ेक्ट पड़ सकता है उनमें, मतलब कि थोड़ा नशा टाइप का हो सकता है उन्हें, और स्टमक अपसेट, वॉमिटिंग, डायरिया हो सकता है पेट्स में। तो थोड़ा ऊपर लगा के ही रखें, वैसे टॉक्सिक नहीं होता है ये पेट्स के लिए। दोस्तों ये थे 7 intresting facts spider plant के बारे में। और एक बोनस फैक्ट और बता दूं कि ये जो हमारे एयर में काफ़ी कंपाउंड्स, बेंजीन, कार्बन मोनोऑक्साइड भी हटाता है, तो ये हमारे एयर की क्वालिटी को बहुत ही अच्छा कर देता है। तो अपने इंडोर्स में भी इसको ज़रूर लगाइए और बाहर भी आप इसको लगा सकते हैं। तो ये बहुत ही इजी टू केयर प्लांट है, तो आप इसको ज़रूर शामिल करें अपने गार्डन में, चाहे इंडोर चाहे आउटडोर। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। कोई क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और ये इसके फ्लावर भी हैं सुंदर सुंदर से निकले हुए आजकल मेरे प्लांट में। आज की इन्फॉर्मेशन कैसी लगी आपको ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। चलिए फिर मिलती हूँ किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।